ओमशान्ति। सुनते हैं आज का प्रश्न उत्तर सेशन। फिलीपाइंस कंट्री से ही चांदना बहन पूछ रहे हैं, मुझे ये पूछना है किसी भी आत्मा को सकाश देने की सही विधि क्या है और ये कितना समय तक देना होता है। सही विधि एकाग्रता। आपकी एकाग्रता जितनी शक्तिशाली होगी उतना पावरफुल आप सकाश दे पाएंगे। और सही विधि है वेला सबसे अच्छा अमृत वेले, और विशेषकर पहले खुद पावरफुल योग करें, शक्तिशाली। उस वक्त बिल्कुल ध्यान ना आए मैंने किसको सकाश देना है, खुद में शक्तियां भरपूर कर लें। और जब बिल्कुल भरपूर हो जाए शक्तियां, फिर पाँच मिनट, ज़्यादा टाइम भी उसको याद करने की ज़रूरत नहीं। जिस आत्मा को सकाश देना है पाँच मिनट बड़ी शक्तिशाली किरणें उस पर, जैसे मैं भी और शिव बाबा भी दोनों दे रहे हैं, वो सकाश बिल्कुल सही पहुंचेगी। तो ये विधि है। बाकी विश्व में सकाश तो सदैव ही देते रहना है सारे विश्व की आत्माओं को, लेकिन स्पेशल अगर किसी आत्मा को सकाश देना है, विशेष अमृत वेले और अमृत वेले योग के बाद पाँच मिनट के लिए पूरा फोकस, जैसे लेंस का फोकस करते ही नीचे पेपर जल जाता है, ज्ञान सूर्य और मास्टर ज्ञान सूर्य का पूरा फोकस उस आत्मा पे हो तो उस आत्मा को अवश्य वो सकाश पहुंचेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नीतू बहन पूछ रही हैं, मैं एक साल से ज्ञान में हूँ, पहले योग अच्छा लगता था, अब नहीं लगता है। जैसे ही आंखें बंद करती हूँ तो हमें नींद आने लगती है और कुछ ना कुछ देखते रहते हैं, क्या देखते हैं पता नहीं। कुछ बाबा के सपने होते हैं लेकिन पूरे भी नहीं। अमृत वेला योग नहीं हो पाता, शाम को योग तो करते हैं। नीतू बहन शाम को योग करती हैं, बधाई है। और सुबह क्योंकि आप खुद बता रही हैं आंखें बंद करती हैं तो नींद आने लगती है, तो आंखें बंद ना किया करें, नियम भी यही है। और रही बात, सबसे अच्छा है अगर जो आलस्य बीच में आ जाता तो सबसे अच्छा है अगर आप अमृत वेला स्नान करके अगर योग में बैठें तो आपको आलस्य नहीं आएगा, आंखें बंद भी नहीं करेंगी और कोई लक्ष्य लेके बैठेंगी तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इस तरीके से सुबह का योग इस ढंग से आप कर सकती हैं अमृत वेले।
आप उससे धीरे धीरे आपका अमृत वेला शक्तिशाली बनता जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन विद्या जी पूछ रहे हैं, गा-, विद्या गायकवाड़, मैं तीन महीने से ज्ञान में हूँ, बाईस मई को मेरा सोने का नेकलेस घर से गायब हो गया, मिल नहीं रहा, तो मैं क्या करूं ताकि वो मिल जाए? हाँ विद्या बहन, अच्छी तरह घर की तलाशी करो, कहाँ गया, और याद करो कहाँ वो रह सकता है। और अगर फिर भी वो नहीं मिला है और आपको लगता है कि वो चोरी हो गया है, तो फिर किस पे आपका डाउट हो सकता है, कौन-कौन आए, क्या घर में सर्वेंट या और किसी का, वो भी थोड़ा विचार करो और उस पे फिर प्रयास करो पूछने का, पूछताछ जांच पड़ताल करने का। किसी सर्वेंट पे शक हो तो अच्छी तरह पूछो, और फिर भी ना बताए तो पुलिस का सहारा लेना चाहो तो बेशक लो। और लेकिन अगर ऐसा कुछ भी नहीं है, ना किसी पे शक है और ना पता लग रहा कहाँ गायब हो गया, फिर प्रयास पूरे करने के पश्चात फिर फुल स्टॉप लगा दो कि अब शिव बाबा को दे के संकल्प कि शिव बाबा वो नेकलेस मिल जाए तो अच्छा है, और वो तो आपकी चीज़ है, लेकिन आ, संकल्प दे के फुल स्टॉप लगा दो। और कर्मा फिलॉसफी भी समझो कि ये सोने का नेकलेस जो गुम हुआ है तो अवश्य ही कोई कार्मिक अकाउंट था जिस कारण ये गुम हुआ है। इसलिए आ, अब जो भी हुआ है वो संकल्प चलाना तो समझो सोच सोच के आप करोड़ों का और नुकसान कर रही हैं। वो छोटा नुकसान, उससे बड़ा नुकसान जो आप टेंशन में और व्यर्थ संकल्प और नेगेटिव संकल्प चला रहे हैं, तो वो तो बिल्कुल नहीं चलाने, पर्सन रहना है। इस ड्रामा में नियम है कुछ चीज़ें हमारी लॉस होंगी ताकि हम डिटैचमेंट का पाठ पक्का कर सकें। ये सब चीज़ें, शरीर भी लॉस हो जाना है एक दिन, इसलिए प्रैक्टिस हो रही है, रिहर्सल हो रहा है। हम ऐसा समझ के शिव बाबा की याद में रहें, याद ना भूले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमा बहन पूछ रही हैं, मैं बाबा के ज्ञान में चार साल से हूँ, घर में कुछ भी पारिवारिक परिस्थितियाँ ऐसी हुई कि मेरी सास को मेरी ननद के घर रहना पड़ रहा है। ननद जॉब करती है, पीछे से मेरी सास उसका पूरा घर संभालती है, लेकिन हम अगर चाहें भी तो भी अपने सास को अपने पास नहीं रख सकते क्योंकि वह ननद का घर संभालती है। इसी वजह से हमें इनडायरेक्टली ताने सुनने को मिलते हैं। मैं अगर कुछ कहती हूँ तो बात और बढ़ सकती है, इसलिए चुप रहती हूँ, लेकिन मन में ये बात बहुत परेशान करती है। मुझे क्या करना चाहिए?
हेमा बहन, तानों को सुन सुन के चलोगी तो जीवन नारकीय बन जाएगा। जो चीज़ राइट है शिव बाबा से वेरीफाई कराओ, निमित्त आत्माओं से वेरीफाई कराओ और फिर वो करने लग जाओ। सबसे ताकतवर व्यक्ति वो है जो यह नहीं सोचता कि दुनिया वाले मेरे बारे क्या सोच रहे हैं। हम ईश्वरीय ज्ञान में चलते हैं तो भी दुनिया ताने मारती है, अच्छी बातें धारण करते हैं तो भी ताने मारती है। हमें तानों की चिंता नहीं करनी चाहिए। ये बिल्कुल ठीक है। एक तो ननद को भी सुख मिल रहा है, उसका घर संभालने के लिए मिल गई, और दूसरा सास भी अगर प्रसन्न है तो फिर हमें दुनिया के तानों से नहीं डरना चाहिए कि भाई ये क्यों बेटी के पास भेज दिया। नहीं, आ, अपना सत्य कारण बता देना चाहिए और आप निश्चिंत रहें। आप तो यूं ही खामखा परेशान हैं संकल्पों से, वास्तव में ये कोई वो बात नहीं है। आ, इसलिए आप ना किसी को कुछ बात करें, विद ड्यू रेस्पेक्ट, सभ्यता से कोई पूछता है तो उन्हें बता दें। और बेटी बेटा सब एक हैं, क्या माँ का अधिकार नहीं है बेटी के पास रहने का? इसलिए निश्चिंत होके आप बिल्कुल ठीक चल रही हैं, लेकिन बाबा की याद में रहें, बीच बीच में उनसे मिलते रहें, आप भी प्यार भरी सेवाएं, शुभ भावनाएं देते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय श्री बहन, आज मेरे साथ बहुत बुरा हुआ बिजनेस में। किसी ने मुझे बहुत सस्ता माल कहकर दे दिया और मुझसे तैंतीस हजार रुपये ले गया। पता नहीं चला मैं कैसे उसकी बातों में आ गई। अब मैं क्या करूं, अब क्या करूं, अब तो लुट गया खेत, अब क्या करेंगे? तो इसका मतलब परखने की शक्ति की कमी थी, तो वो योग के द्वारा मिलती है। अब आप योग अच्छा पावरफुल लगाओ। जीवन में ऐसी बातें हर एक के साथ होती हैं, वो इसलिए होती हैं ताकि आगे से अनुभवी बने कि हम जीवन में ऐसे नहीं कि हम कुछ ही कहीं पैसा दे चाल, पैसा देने से पहले तो ज़रूर अच्छी तरह परखें, सोचें, समझें, तब देवें। तो ऐसे नहीं किसी की बातों में आके हम पैसा लुटा बैठें और बाद में खूब संकल्प चलाएं, नहीं। तो ये एक ध्यान रखें। इसलिए अब जो हो गया आप उससे प्यार से बातचीत करें कि नहीं आप मेरे को सस्ता कह के पैसा ले गए हो, और वो ना माने कोई और इफ़ेक्टिव आदमी से कहलाएं, और फिर भी नहीं माने तो फिर चलो अब कर्मों का हिसाब किताब चुकतू हुआ, अब क्या किया जा सकता है। यही तरीका है। और सोचें कोई मेरी और उसका था अमाउंट जो कारण बना जिसके कारण वो चुकतो हो, शांत रहें, पैसा गया लेकिन मेरे व्यर्थ संकल्प नहीं जा, संकल्प वेस्ट नहीं जाने चाहिए। ऐसा अपने मन में भावना रखेंगे तो आप फिर श्रेष्ठ स्थिति बना पाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन किरण राजपूत जी पूछ रही हैं, मेरा प्रश्न यह है कि मेरे पति मुझे बाबा के प्रोग्राम में नहीं जाने देते, मैं क्या करूं, प्लीज़ मुझे बताएं। मैं आपके प्रश्न उत्तर रोज़ सुनती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। किरण बहन thank you, आप बहुत खुश होती हैं प्रश्न उत्तर सुन के, औरों को भी सुनाएं। रही बात आपके पति प्रोग्राम में नहीं जाने देते, फिर भी आप पूरा लाभ उठा रही हैं, प्रश्न उत्तर भी सुन रही हैं, मुरली HOMEWORK भी सुनती हैं और दिन भर उसको धारण भी करती हैं और योग भी लगाती हैं, तो बहुत अच्छी बात है। रह गई बाबा का प्रोग्राम सेंटर पे नहीं जाने देते या Mount Abu नहीं जाने देते, ये मैं नहीं समझ पाया, लेकिन फिर भी अगर नहीं, जहाँ भी नहीं जाने देते, आप उन्हें प्यार से कन्विंस करने की कोशिश करें, एक बार दो बार और ना हो फिर आप थोड़े दिनों तक, पंद्रह एक दिन तक सकाश दें, पावरफुल अमृत वेला योग करके पाँच मिनटों आत्मा को, और ऐसे शुभ भावनाओं की किरणें देती रहें, देती रहें, और फिर पंद्रह दिन बाद फिर प्रपोजल रखें, प्यार से, रिस्पेक्ट से, हाँ, रिक्वेस्टिंग वे में, हम्बल वे में, और फिर ना माने फिर पंद्रह दिन योग का प्रयोग करें, तो देखना आप दो तीन में बार में ही रिजल्ट निकलेंगे। वो कहेंगे अच्छा चलो मैं तुम्हें छुट्टी देता हूँ, भले जाओ। थोड़ा सा मेहनत करें, योग का प्रयोग करें, सब ठीक हो जाएगा। अब next question, Petro Titu. My question is about my brother in law. He is doing business like transport but he failed and debted lot of money. He started another business but same problem. Now he addicted to alcohol with different bad friends. He is accused to police case due to this. His family is under pressure. What is the solution for improvement? Uh, Petro Titu, guide uh, his family and give them moral support. Okay, okay, there is a part of the husband, but uh, uh, don't uh, be worried about that. It is the part of that person, but you should be self-stand and give them support, give them guidance, and they should do something. They should do some job and uh, anything else so that they can be self-stand. And also try to guide your brother-in-law. Take him because he is addicted due to the bad friends, like you have said.
And uh, now he needs uh, some good friends. Therefore, accompany him to good institution like Brahma Kumaris and take him to the sister, divine sisters, and when they will guide him, uh, he will really influence, and uh, within few days, with the 1 week course or meditation course, I think he will get free from this addiction. And if possible, take him to some meditation camp at nearby or at Mount Abu, then really he will get free. So this is the way, give him good company, give him good thoughts, and uh, give him good uh, powerful rage of meditation, and uh, also support the family, uh, family so that they should be self-dependent. They should not be always dependent on him. Then everything is possible. Nothing is impossible in this world. Okay, Petro, thank you. Om Shanti.